Welcome to our channel mathematics success. हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर मेथड, ठीक है। इससे एक क्वेश्चन आपके पेपर में बन सकता है शॉर्ट में, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही ईजी है। तो एक एक मेथड ऐसे ही देख लेंगे, ठीक है, जो इम्पोर्टेंट है या जिनसे क्वेश्चन बन सकता है, ठीक है। शॉर्ट ज़रूरी है क्योंकि वो कंपलसरी होते हैं करना, लॉन्ग में तो आप एक छोड़ भी सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन देखेंगे, अगर आपको आता है तो अच्छी बात है, वरना बहुत ईजी है इसे करना, ठीक है। फर्स्ट we distribute, आपको D one D two D three ऐसे ही लिख लेना है, बाकी पूरा अंदर के कॉलम को ये जो ये नंबर्स लिखे हैं इनको नहीं बनना है अभी, ठीक है। उसके बाद सब लिख लो ऐसे ही, ठीक है। इतना करने के बाद, ठीक है, इधर वाले ये भी सब लिख लेंगे और इधर वाले ये भी सारे लिख लेंगे। अब क्या करेंगे, यहाँ पे जो फर्स्ट नंबर है उसको हम इसमें लिख देंगे, ठीक है। फर्स्ट नंबर को लिख दिया, ठीक है, इतना ही करना है आपको। फर्स्ट लिखने के बाद आपको क्या करना है, देखिए इधर कितना लिखा हुआ है, इधर लिखा हुआ है फोर्टीन और इधर लिखा हुआ है सिक्स। हमको इस कॉलम में, ठीक है, जो नीचे लिखा हुआ है ये तो हम लिख नहीं रहे ना कुछ, ये मान लीजिए इसमें कुछ है ही नहीं, ठीक है। तो अभी देखो इसमें कौन सा क्या लिखा हुआ है, इसमें सिक्स लिखा हुआ, पहला हम एज इट इज़ उतार लेंगे, एज इट इज़ लिख दिया। और इसमें यहाँ पे जो लिखा हुआ है इसके ऊपर छोटा सा ब्रैकेट में लिखना है आपको, ठीक है। अब हम यहाँ पे, यहाँ पे मतलब जोड़ने पे इस कॉलम में इतना ही आना चाहिए जितना यहाँ नीचे लिखा है। तो यहाँ पे सिक्स है, मतलब इस कॉलम में अब हमें कुछ नहीं भरना है, ठीक है। तो बाकी जो दो स्पेस बचे उन्हें हम खाली छोड़ देंगे। इस स्पेस में यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, यहाँ पे फोर्टीन लिखा हुआ है, मतलब अभी हमें यहाँ पे सिक्स में कितना जोड़े कि फोर्टीन हो जाएगा, मतलब four four eight, eight, eight की अभी कमी है यहाँ पे, तो हम यहाँ पे एट लिख देंगे, ठीक है, क्योंकि एट जोड़ने पे अब देखो सिक्स और एट को जोड़ा हमने फोर्टीन आ गया, इधर सिक्स में कुछ नहीं जोड़ेंगे क्योंकि सिक्स ही हमको लाना था, ठीक है। तो इतना समझ में आया। अब देखो यहाँ पे कितना लिखा हुआ है टेन, भाई एट तो यहाँ हम पहले से लिख चुके हैं, हमको लाना कितना टेन, मतलब दूसरे वाले कॉलम में हम यहाँ पे टू भर देंगे, ठीक है। इधर तो टेन हो गया, अब देखो इधर कितना लाना है, सिक्सटीन लाना है, यहाँ पे टू हमने पहले से भर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे कितना भरें कि सिक्सटीन हो जाए, तो यहाँ हम भरेंगे फोर्टीन, फोर्टीन भर दिया, ठीक है, हो गया इतना क्लियर। अब यहाँ पे हमको लाना कितना था फिफ्टीन, मतलब अभी यहाँ पे एक की कमी है, एक यहाँ भर देंगे। अब देखो यहाँ कितना लाना, पाँच लाना है, एक हमने यहाँ पे भरा तो चार यहाँ भर देंगे। देखो ऐसे ही यहाँ पे टेबल बनाई गई है, ठीक है। एक बार समझना फिर से, ठीक है, कायदे से समझा रहे हैं। ये बॉक्स है, ठीक है, आपको ऐसे एक बॉक्स बना लेना है, ठीक है, और यहाँ से ऐसे, ठीक है, लाइन खींच लेती हूँ, चार कॉलम है, एक दो तीन चार, ठीक है, दो तीन चार, ठीक है, इस टाइप से आपको बनाना है। उसके बाद यहाँ लिख लेना है डी वन, ये इधर जितना लिखा है यहाँ, यहाँ वाले नंबर में लिख लेती हूँ, सोलह पाँच और इधर पैंतीस, ये चार है, ये पंद्रह है, ये दस और ये छः, ठीक है। अभी हमको इस कॉलम में कितना लाना है, छः इधर लिखा है तो इसको सबको जोड़ने पे छः आना चाहिए, मीन्स यहाँ छः पहले से लिख लेना जो पहले नंबर पे लिखा है। अभी यहाँ कितना लिखा है चौदह, तो अभी यहाँ पे कितना और इसमें सिक्स में जोड़ दे कि चौदह हो जाएगा, मीन्स हम आठ अगर और जोड़ दे तो चौदह हो जाएगा, ठीक है। तो आठ छः इनको जोड़ने पर इधर वाले के बराबर आना चाहिए और इन इस रो को, इस कॉलम को जोड़ेंगे तो इस वाले के बराबर आना चाहिए, ठीक है। तो अभी यहाँ पे इसके नीचे कितना लिखा है टेन, मतलब अभी एट ही यहाँ पे है तो दो और जोड़ने पड़ेंगे हमको, तो टेन, टेन होगा, ठीक है। देखो बराबर हो गया। अभी हमको इधर वाली रो भी तो लेके चलनी है, तो देखो इधर कितना है सिक्सटीन, तो सिक्सटीन लाने के लिए कितना जोड़े कि सिक्सटीन हो जाएगा, यहाँ फोर्टीन भरना पड़ेगा तभी तो यहाँ पे सिक्सटीन होगा ऐड करने पे। अभी यहाँ पे कितना लिखा हुआ पंद्रह, पंद्रह लिखा हुआ है तो मीन्स यहाँ चौदह पहले से आ गए तो एक और लेना पड़ेगा, ठीक है। अब यहाँ पे हमको कितना लाना, पाँच, पाँच लाना है मीन्स यहाँ पे चार भरना पड़ेगा और इधर वाले में तो चार ही लाना था, मीन्स बराबर हो गया। तो आपको इस टाइप से बस टेबल बना लेनी है, टेबल बन गई समझ लो सवाल हो गया, ठीक है। और यहाँ पे जो ऊपर देखो ब्रैकेट में लिखा हुआ है वो ये जो यहाँ पे दिए रहेंगे उन्हीं को जिस कॉलम में आप लिखेंगे उसी में जो नंबर दिया है उसी को आपको ब्रैकेट में ऊपर लिखना है, ठीक है। बस इतना ही आपको करना है। उसके बाद देखिए now we will use north west corner method. First we select cell one comma one, ठीक है। कैसे किया है, क्या प्रोसेस रही है, इस प्रोसेस को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। जो किया है बस वही लिखना है। तो आपको अगर ये मेथड समझ में आ गई है तो आपको ये बिल्कुल थ्योरी रटने की ज़रूरत नहीं है, आप वहाँ पे जो जो करते जाएंगे बस आपको वो लिखते जाना है, ठीक है। First we select row one comma one, ये वन कॉमा वन होगी, ठीक है, क्योंकि पहली रो और पहला कॉलम है, ठीक है। तो वन वन कॉमा वन ये हो गई। पहले first we select cell one comma one and allocate maximum possible amount. तो मैक्सिमम यहाँ पे कितना हो सकता था, सिक्स, क्योंकि सिक्स ही दिया था तो सिक्स मैंने लिख लिया, ठीक है। तो देखो इधर देखो यहाँ पे जो लिखा हुआ है, ठीक है, मैक्सिमम अमाउंट, ठीक है, यहाँ से आपको लिखना है फोर्टीन कॉमा सिक्स फोर और यहाँ पे सिक्स आ गया, ठीक है। जो भी हो वन कॉमा वन की एलोकेशन सिक्स, ये वन कॉमा वन है तो ये और ये, और वन कॉमा टू अगर कहेगा तो ये वन कॉमा थ्री ये। अब ये two comma one, two comma two, two comma three, ठीक है, ये क्योंकि ये दूसरे नंबर पे देखो यहाँ पे जो लिखा है। अब देखो अब मैं एक बार और बता देती हूँ, ऐसे नहीं समझ में आया तो आप ऐसे देखो, ओ यहाँ पे वन है, यहाँ डी वन है, तो ये सिक्स वाला कौन सा हो गया, वन कॉमा वन हो गया। ये डी टू कितना होगा, टू है और यहाँ वन है तो ये टू कॉमा वन हो गया, ठीक है। यहाँ थ्री है तो वन कॉमा थ्री हो गया, और इधर कितना हो गया, ए थ्री कॉमा वन हो गया, ये फोर कॉमा वन हो गया। ऐसे ही टू वाले में जाएंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये टू कॉमा वन हो जाएगा, ठीक। ए, आ, नहीं इस वाले को पहले ले रहे ना, तो वन कॉमा टू, और यहाँ पे टू था तो टू कॉमा टू, फिर ये टू कॉमा थ्री, ऐसे ही चलता जाएगा, ठीक है। तो अब देखो तो इसमें हमको इसमें वैल्यू कितनी लेंगे, six. Then we fulfil the requirement of D one, क्योंकि डी वन में जो हमको लानी थी वैल्यू सिक्स लानी थी डी वन में, यही तो लानी थी सिक्स। यहाँ देखो यहाँ डी वन में वैल्यू सिक्स लानी थी तो ये रिक्वायरमेंट फुलफिल हो गई, ठीक है। तो अब हमको क्या करना है, अब हम सेलेक्ट दूसरी सेल करेंगे क्योंकि अभी हमारी जो ओ वन की है ये कंप्लीट नहीं हुई है, ठीक है। Then the select row two comma one या one comma two, one comma two, ठीक है, जो भी लेंगे एक तरफ से ही लेना है, ठीक है। वन कॉमा टू, देन यहाँ पे वन कॉमा टू में आपको क्या करना है, ये सिक्स, सिक्स तो पहले से भर गया तो means sixteen, fourteen minus six comma comma ten, ठीक है, कॉमा टेन, ठीक। तो fourteen minus six means eight हो गया, बस सिंपल। ये भरना तो आपको बताया ही, आपको सिर्फ लिखना है, ठीक है। अब ये सेटिस्फाई कर दिया इसने availability of O, then we move in the cell two comma two and allocate maximum possible amount. अब हम कहाँ मूव करेंगे, सेल टू कॉमा टू पे, क्योंकि इस ये वाला पूरा फुलफिल है तो हमको इधर से कुछ छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। अब हम सेल टू कमा टू में गए, then allocate two comma two में क्या लिखेंगे, ten comma ten minus eight comma sixteen, ठीक है। तो हमें कितने भरने की ज़रूरत है, टेन, तो यहाँ पे टू भरने की ज़रूरत है। जो कम होगी वैल्यू वही आपको भरनी है, क्योंकि मिनिमम अमाउंट लिखा हुआ है, ठीक है। अब आगे देखो, आगे ये टेबल बनी हुई नहीं है, मैं ऐसे ही इसी में समझा देती हूँ, देख लेना, ठीक है। तो जब हम थ्री कॉमा वन में जाएंगे तो देन वी यहाँ पे क्या लिखेंगे, आपको ऐसे ही लिखना है, then we select the three comma three, here the minimum amount कितना लिखेंगे, ये sixteen minus two comma fifteen, sixteen minus two comma fifteen, तो यहाँ पे कौन सा मिनिमम है ये, तो फोर्टीन भरेंगे, ठीक है, इक्वल टू फोर्टीन लिख दो, पहले टेबल बना लो इसी से लिख देना, ठीक है, वहाँ दिमाग लगाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। अब फोर्टीन हो गया तो अब ये then we move on the row it, इससे पहले लिखेंगे it is satisfy the D three, then we move on the cell three comma one, here यहाँ पे क्या है फिफ्टीन है तो फोर्टीन पहले से भरा हुआ तो fifteen minus fourteen comma five, तो देन ये वन आ जाएगा, तो मिनिमम वैल्यू वन भर दिया, ठीक है। Then we move on the cell three comma four, then यहाँ पे वन है तो यहाँ पे क्या लिखोगे, five minus one comma four, यहाँ पे दोनों फाइव माइनस वन भी फोर आएगा, फोर आएगा तो फोर ही भरेंगे, ठीक है। तो ऐसे आपको नॉर्थ वेस्ट मेथड करना है, ठीक है। देखो पूरा भर गया, ठीक। अब क्या करना है, भरने के बाद देन आपको इस टाइप से मिनिमम जेड की वैल्यू अगर पूछ रहा है तो आपको निकाल देनी है, ठीक है। समझ गए कैसे निकालनी है मिनिमम जेड की वैल्यू। अब देख लो क्या जो भी आपने सेल में लिखा था, ठीक है, उधर जितनी देखो टेबल बनाई थी कुछ इस टाइप से, इसी टाइप से टेबल उधर बनी थी, तो C one one, C one one जो था सी एक्स वन वन से मल्टीप्लाई सी वन टू की एक्स वन टू से और सी टू टू की एक्स टू टू से, इन सबसे मल्टीप्लाई करेंगे और आंसर जो भी आएगा वो लिख देंगे। देखो एक बार उधर जाके समझा देते हैं, ठीक है। देखो किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं, इन इसमें जो ब्रैकेट में लिखा है इसकी और नीचे वाले की, eight into four, nine into two, fourteen into two, six into one और एट इंटू टू, इन सब की मल्टीप्लाई करके ऐड कर देना। देखो यही लिखा है आगे, ये देखो, ठीक है। तो आपको इन सबको ऐड कर देना, यही मिनिमम जेड की वैल्यू आ जाएगी और ये रिक्वायर्ड सोल्यूशन है। इसका ये क्वेश्चन आपके लिए है, ठीक है। नॉर्थ वेस्ट मेथड है, आप इसको लगाइए, नीचे कमेंट बॉक्स में अपना आंसर बताइए कि मिनिमम जेड की वैल्यू कितनी आई है, ठीक है। अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा मिलता है तो आगे भी आपके फोर्थ पेपर के वीडियोस आते रहेंगे, ठीक है। एक दो जो इंपॉर्टेंट लगेंगी मुझे वो मैं करा दूँगी, ठीक है, क्योंकि टाइम अभी मतलब थोड़ा सा कम मिल पा रहा है हमको, तो जो भी हो पाएगा पॉसिबल वो कर लिया जाएगा। और आप लोग ऐसे ही मतलब चैनल पे आप बने रहिए, ठीक है। आपके लिए जो भी हो पाएगा पॉसिबल वो किया जाएगा। अगर कोई प्रॉब्लम है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं अपनी प्रॉब्लम को। और हमारे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो वहाँ पे जुड़ जाइए और आप अपना वहाँ पे भी डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। मैथमेटिक्स सक्सेस उसका भी नाम है, टेलीग्राम पे सर्च भी कर सकते हैं और या अबाउट में जाइए चैनल के, वहाँ पे आपको लिंक भी मिल जाएगी। अगर पहली बार आए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।